Hello everyone, you are welcome to Khadgaraj YouTube channel. In this particular video, I am going to discuss about the B-Farm in Nepal. B-Farm को किये scope छ, इसको eligibility किये वह, intern syllabus कस्तो ओन्छ, admission procedure किये छ, college and university कुन-कुन माँचै B-Farm चली रहको छ, fee structure की हो र, इसको course और syllabus कस्तो ओन्छ, इसको course और syllabus कस्तो ओन्छ, इसको बारे माँचै डिसकोस गरना को एरेको छू. First, वनेको eligibility criteria हो, eligibility माँचै सवन्दा सजीलो हेरने ओन्दा हेर छे, जो person भयो, जो student भयो, उसले चे plus two science करेको छ, और science को सासात minimum 50% माक्स छ, बने देखी, he or she is eligible for B-Farm. Second, बने को छे, उसले चे plus two छाई ना, बट उसले डिपलोमा गरेको छ, के माँचै जेनरल मेडिसिन माँचै अर मेडिकल लाब टेकनोलोजी, ophthalmics science, dental science, pharmacy, आयुबेर्दा, radiography और physiotherapy इसमा गरेको छ, बने पने उसले पनी उसले इलिजिबल हुनचै के को लागी, B-Farm. तो ये normal eligibility criteria पहला बने को plus two in science, second बने को छे, बिदिपलोमा इन अदर लाइक, आयुबेर्दा, pharmacy, dental science, रेडियोग्राफी तो वो पनी इलिजिबल हुनचै, second बने को course duration कोती हो, course duration बने को four years हुनचै, अब यसले हमने semester माँ डिबाइड गर दी मनाचै, eight semester बाया हुनचै, next बने को B-Farm entrance syllabus, syllabus based on the multiple choice questions हुनचै, आउसमानी अब टोटल 200 marks को कुईचैन हुनचै, टोटल questions 200 marks, full marks 200, और exam duration कोती हो three hours, तो based on the cutoff तपाईको कती नम्मर आयो, तेसको इसाबला चै, तपाई entrance और interview मा जाना सकना हुनचै, अब admission procedure मने को तपाईको entrance, जो MCQ किलियर बहायो बने, तपाईको next step बने को interview हुनचै, तपाई कीफि कशैंको जोनचै Campaign University in Nepal तेसको बाता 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 बातात बाता advocFA झाणी को साफिकाकों में बाता ने क्पाई meinen को एक। बिलेटेट विथ टू लाइक महाराजगंच मेडिकल क्यांपस आयोमी अनि सेकेंड इस दी नेशनल मोडल कलेज फर एडवांस लर्निंग अनि इसमाचे चातीष सीट शा बिफाम नेशिक लाइगी थार्ड वनेकोचे KIST Medical College, फोर्थ वनेकोचे आमरो चितवन Medical College जसमां 40 मारहाजी चालीष सीट चेटश तेशपची वारा आमरो गंडगी Medical College भायो इसमां इसमां बिफाम चली रिकाच़ाले तेश्पची बार लितिल एंगल्स कोलेज आफ हायर्स स्टडिस भायो, उनिवर्चल कोलेज अफ मेदीकल साइंस भायो, इसमा पनिछ सालिस इट्ष बी फार्मेशिको, देन गंडगी मेदीकल कोलेज भायो, ये सब पह चे बीफंड ऐफिलेशन कोलेज हो, अफिलेटेद वा तिर्बन TU नेक्स्ट इस दि ब्याचुलर अफार्मेसी कलेज एफिलेटेट वित के यू के यू इट्सेल्फ अज अ उनिवर्सिटी अ इंसिटूट जसमाचे नम्मर अप्स लाइक 60 सीट छा अंड तिना लेचे आम्रारी वी फार्मेसी चलाई राहे गोछा नेक्स्ट वनेगोचे ब्याचुलर अफार्मेसी कलेज विचार अफिलेटेट विती पोखरा उनिवर्सिटी तिस पू इन नेपल लाइक नोबल कलेज शंखमुल कार्मांडू विच अज़ पोटी सीट्स अज़न टेक्निकल कलेज सानेपल अलिदपूर पोखरा उनिवर्सिटी स्कूल स्कूल अफ साइन्स पोखरा अट थीस पोखरा अट इस अरहे को पुरवान छ नवडन्छा उनिवर्सिटी बडाते नमर हो उन्वाफ कोलेज परिवान्स लंक छोब। तो इसको योचे ही हम्रो पुरुबांचल उनिवर्सिटी एफिलिटेट कॉलेज हरु भाए है ना चास मचे भीफाम चाहा अनो तपाइश कोचे अब 6 लाख रुपे चाह भाने फी तो आप तपाइश लाचे डिवाइड गाना सब्नोंचा हर इंस्टल्मेंट मा अन्य हर सेमिस्टर मा आपे तपाइश भाना सब्नोंचा अर कोई स्टुएंट्स देरे टालेंटेड बयो रामरो बयो पढ़नामा ठिक सब्सक्राइश भाने देखी चाहिं उस कंडिशन माचे इस उनिवर्सिटी कुट गीब सम इस्कलरशिप्स तो दी स्टुदेंस बेस्ट अन् दियर पर्फोमेंस अन् ब्याचुलर ऑफार्मेसी सिलेबस यहने बनेचे नमरी नर्मली सिलेबस यह फस्ट एर माचे नर्मली ह सब्सक्राइश भार्माकुलोजी फ्राउरी प्लस प्रार्टिकल देन माइक्रो बाइलोजी फ्रार्माइक्रोबाइलोजी फ्राटिकल यह फर्स्ट एर मां आमले पड़नेऊ तो आम यहला जेए दुई उड़ा सेमेश्टर मा डिवाड गानना सक्छों सेकेंड बाने को सेकेंड एर माचे आमले फार्मास्योटिक्स वान भायो फार्मास्योटिक्स कोनी प्राक्टिकल प्लस थेवरी दुटे पर्णू परो तेसपची गर मेडिशनल क्यामेस्टिक को थेवरी प्लस प्राक्टिकल धेन हमने फार्माकोगनोसी परिंच तेस फार्म को मोने, घयो अवहां ना भकाना, इसको थेहोरी प्लस प्रैक्लल, वोहेयो प्रेकिक हो मिपंस्टतिक युर्प प्रय्टिकल रिस्टाूटलो जभी ऐयो बोगल्चोक। तिस पची गर जुरिस्प्रोटेंस बने को चे अब नर्मली के लोग हो इसाफ निके छ तिसको बाले मानी पढ़नों पड़ियो यह चे हमाँ थाड़ेयर माँचे लाइसेंस को कुड़ा गरने बन्चे आमी जब तपाइको बीभाम चे कम्प्रीट हुंचा तिस पची लाइसेंस इक जाम दिना सकना हुंचा आफटर कॉंपलीशन और आफटर क्वालिफाइदी लाइसेंस तपाइको शैलरी है निमने चे लोग सेवा माँचे एराउंड 38 के मिल्चा और लोग सेवा 5 माँचे 29 के को सैलरी होना सक्षा अपर्ट फोम धाट, यू कन पर्शिवं So I hope you like this video and definitely you will subscribe and comment.